हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के लिए न्यू टॉपिक लेके आया हूँ, ब्याज निकालना सीखे। मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि ब्याज कैसे निकालते हैं, ब्याज निकालने का सबसे आसान तरीका क्या होता है, मुँह जबानी कैसे ब्याज निकाला निकाला जाता है। मैं इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल से बताऊंगा कि मुँह जबानी कैसे ब्याज निकाला जाता है और फार्मूला इसका क्या होता है, फार्मूला से भी बताऊंगा कि कैसे ब्याज हम निकालते हैं। इस वीडियो में पूरा डिटेल से बताने वाला हूं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए, किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो को आगे हम स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप लोगों के सामने ये दिख रहा होगा हमारा जो क्वेश्चन है, ठीक है, दिख रहा होगा मनोज ने पचास हज़ार रुपये दिनेश से छः महीने के लिए तीन परसेंट की दर से ब्याज पर लिए, तीन परसेंट की दर से ब्याज पे लिए, तो इसका एक महीने का ब्याज कितना होगा। क्वेश्चन आप समझ लीजिए, ब्याज कैसे निकालते हैं। हमारा मेन क्वेश्चन क्या है, मनोज ने पचास हज़ार रुपये दिनेश से छः महीने के लिए तीन परसेंट की दर से ब्याज पर लिए पैसे, ठीक है, तो एक महीने का ब्याज कितना होगा ये हमको निकालना है। अगर हम एक महीने का ब्याज निकाल लेंगे तो हम इंटू सिक्स कर देंगे तो हमारा छः महीने का ब्याज मालूम चल जाएगा तीन परसेंट की रेट से। हम गांव देहात में अक्सर हमारा जो ब्याज लिया जाता है वो ऐसे ही हमारा ब्याज रहता है। ये हमारा बैंक का कैलकुलेशन नहीं है, बैंक का अलग हमारा ब्याज कैलकुलेशन होता है। तो हम आपको बताने वाले हैं कि हमारा तीन परसेंट के दर से मनोज ने पचास हज़ार रुपये दिनेश से छः महीने के लिए तीन परसेंट की दर से दर से ब्याज पर लिए, तो इसका एक महीने का ब्याज कितना होगा। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि मुँह जबानी हम कैसे निकाल सकते हैं, वो मैं आपको पूरा डिटेल से समझाता हूँ। जैसे कि आप लोगों के सामने ये दिख पा रहा होगा, मनोज मनोज ने पचास हज़ार रुपये दिनेश से छः महीने छः महीने के लिए तीन परसेंट के दर से ब्याज पर लिए, तो एक महीने का ब्याज कितना का, मुँह जबानी अगर आपको निकालना है तो हमारा एक महीने का हमारा सौ रुपये का एक महीने का कितना रुपये हो जाएगा, तीन रुपये, ठीक है। एक महीने का हमारा सौ रुपये का तीन रुपये हो, हो गया। सौ रुपये हमने ब्याज लिया तो एक महीने का हमारा कितना रुपये हमारा ब्याज होगा, तीन रुपये, ठीक है। सौ रुपये अगर हम ब्याज ब्याज लिए तो एक महीने का हमारा तीन रुपये हो गया, ठीक। वैसे ही हमारा देखना है एक हज़ार, ठीक है, एक हज़ार का हमारा कितना हो जाएगा, तीस रुपये। तीस रुपये कैसे हुआ, तो एक हज़ार का हमारा हमारा कितने बार हम कितने सौ लेंगे जो हमारा होगा एक हज़ार दोस्तों, दस बार हम सौ लेंगे तो हमारा एक हज़ार होगा। तो इंटू हम यहाँ पे क्या करेंगे, इंटू टेन करेंगे तो हमारा कितना होगा, तीस हो जाएगा, ठीक। तो हमारा ये सौ रुपये, सौ रुपये का कितना एक महीने का हुआ, तीन रुपये। तो हमारा एक हज़ार का कितना हो जाएगा, तीस रुपये। तीस रुपये कैसे होगा कि हमारा टेन टाइम हमारे दस गो अगर सौ लेंगे तो हमारा एक हज़ार पूछता है, इसलिए हमने थ्री में हमने टेन से मल्टीप्लाई कर दिया, यानी गुणा करना है। दस से हम तीन में गुणा कर दिए तो कितना, तीस हो गया। वैसे ही हमारा सेम टू सेम कितना है, दस हज़ार है, ठीक है, दस हज़ार कितना होगा, तीन सौ रुपये। तीन सौ रुपये कैसे हुआ कि हमारा दस हज़ार आने के लिए कितने टाइम हम कितने हज़ार का नोट लेंगे तो हमारा दस हज़ार पूजेगा। ये सोचिए दस हज़ार कितने, यानी कि हम दस, एक हज़ार का दस नोट लेंगे तो हमारा कितना होगा, दस हज़ार। इसीलिए हम क्या करेंगे, तीस में दस से गुणा करेंगे, तीस में दस से गुणा करेंगे। यहाँ पर देखिए ये हमारा तीस से दस से गुणा करेंगे तो कितना होगा हमारा, तीन सौ रुपये। वैसे ही हम पचास हज़ार, ठीक है, हमारा पचास हज़ार है यहाँ पे, देखिए पचास हज़ार कितना होगा, पंद्रह सौ रुपये। पंद्रह सौ रुपये कैसे हुआ कि हमारा पंद्रह सौ रुपये कैसे हुआ, ये हमारा दस हज़ार है, ठीक, तो कितने दस हज़ार का नोट लेंगे जो हमारा पचास हज़ार पूछ जाएगा। पाँच दस हज़ार का हमारा जब नोट रहेगा, मान लो पाँच टाइम, पाँच टाइम हम जब, जब हम दस लेंगे, पाँच टाइम दस हज़ार जब हम लेंगे तो कितना होगा हमारा, पचास हज़ार होगा। तो हमारा यहाँ ठीक है, तो हम तीन सौ में हम पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे कितना होगा हमारा, पंद्रह सौ हो जाएगा। तीन सौ में पाँच से गुणा करेंगे तो हमारा पंद्रह सौ हो गया, ठीक, क्लियर। ऐसे ही आप मुँह जबानी निकाल सकते हैं। एक महीने का हमारा कितना हो रहा है, सौ रुपये का हमारा एक महीने का तीन रुपये, तो हमारा एक हज़ार का हम हमारा एक हज़ार का एक महीने कितना होगा, तीस रुपये, क्योंकि हम दस गो अगर सौ लेंगे तो हमारा एक हज़ार पूछता है, इसीलिए हमने दस से मल्टीप्लाई कर दिया। अगर दस हज़ार है तो अगर हम एक हज़ार का दस नोट, दस नोट लेंगे तो हमारा कितना पूजेगा, तीन सौ पूजेगा, इसलिए तीस में तो हमने दस से किया तो हमारा कितना आया, तीन सौ आ गया। तीस में दस से करेंगे तो हमारा तीन सौ आ जाएगा। वैसे ही हमको पचास हज़ार हमको, ठीक है, तो पाँच, पाँच गो हम अगर पाँच बार अगर हम दस, दस हज़ार का नोट लेंगे, मतलब दस हज़ार का नोट आता नहीं है, तो मान लो कि हम अगर दस हज़ार कितना होगा, पाँच टाइम करेंगे तो हमारा पचास हज़ार पूजेगा, इसलिए हम तीन सौ में पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा पंद्रह सौ हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही हम मुँह जबानी हम कैलकुलेट इजीली कर सकते हैं, ठीक है। तब हम आपको बताने वाले फार्मूला से हम कैसे निकालेंगे, इसका फार्मूला क्या होता है, तो वीडियो में पूरा आप लास्ट तक देखें। मैं आपको एक बार और क्वेश्चन समझा देता हूं। मनोज ने पचास हज़ार रुपये दिनेश से छः महीने के लिए तीन परसेंट की दर से ब्याज पे लिए, तो इसका एक महीने का ब्याज कितना होगा। मैं फार्मूला से आपको डिटेल से समझा देता हूं। इसका फार्मूला क्या होता है, ब्याज बराबर मूलधन इंटू समय इंटू दर, ठीक है, भाग्य सौ। ये फार्मूला आपको याद रखिएगा, मूलधन इंटू समय इंटू दर। मूलधन हमारा क्या है, मूलधन हमारा कौन सा है, हमने कितने ब्याज पे लिए, पचास हज़ार रुपये लिए। कितने समय के लिए लिए हमने, वो आपको ध्यान रखना, कितने समय के लिए लिए, एक महीने के लिए। छः महीने के लिए हमने लिया था तीन परसेंट के ब्याज के दर के लिए, तो हमको कितने समय, तो हमको यहाँ पे कितने समय का निकालना है, एक महीने का निकाल रहे हैं ना, यहाँ पे छः महीने के लिए लिए हैं तीन परसेंट की दर से, तो हम इसका एक महीने, एक महीने का ब्याज कितना होगा, हम एक महीने का ब्याज निकाल रहे हैं, ठीक। तो हम क्या हो, हमारे एक, यानी कि जो हमारा टाइम कितना है, एक महीना, तो मूलधन कितना हो गया हमारा पचास हज़ार, हम कितने महीने के लिए, यहाँ हम, हम यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, तो इसका एक महीने का ब्याज कितना होगा, तो हम यहाँ समय कितना हो जाएगा एक, दर हमारा कितना है, वो आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, दर, दर मतलब हम कितना परसेंट पे लिए, तीन परसेंट पे लिए है ना, वो हमारा हो गया यहाँ पर दर भागे सौ। तो मूलधन हमारा कितना था पचास हज़ार, ये हमारा टाइम कितना है, समय कितना है हमारा यहाँ पर एक महीने का है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या किया, एक एक लिख दिया और यहाँ पर दर, दर जो हमारा क्या हुआ तीन परसेंट, जो जो परसेंट होता है उसको हम दर बोलते हैं, तो ये हमारा तीन परसेंट है, तो इसलिए हमने यहाँ पे तीन कर दिया। जब हम जब हम यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमने यहाँ फार्मूला मूलधन इंटू समय इंटू दर होता है भागे सौ, तो ये हमारा सौ आ गया। तो हम इसको जब कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पर ध्यान से ये एक, ठीक है, यहाँ पे एक जीरो से ये जीरो कट जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो आपका कितना जब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा कितना निकल के आएगा, सीधा पंद्रह सौ रुपये आएगा, ठीक है। तो ये आप ध्यान, ये आप ठीक है, तो जब इसको कैलकुलेशन करेंगे तो सीधा आप ध्यान रखिएगा पंद्रह सौ रुपये हमारा एक महीने का निक, ब्याज निकल के आ गया, ठीक। तो वैसे ही हमारा कितने का था, छः महीने का ब्याज कितना होगा, छः महीने के ब्याज के लिए हमने क्या किया, पंद्रह सौ इंटू छः से मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना आ गया हमारा नौ हज़ार रुपये, ठीक है। तो ऐसे ही आपको ये हमारा फार्मूला याद रखिएगा, ऐसे ही फार्मूले से आप मैं बिल्कुल वीडियो को पुश कर देता हूँ। आप इसी मूलधन इंटू समय इंटू दर, आप समझ गए ना मूलधन किसको बोलते हैं, जो हमारा कि, कि कितने रुपए लिए वो मूलधन हो गया, समय हो गया यानी कितने महीने के लिए हम ब्याज निकाल रहे हैं, तो एक महीने के लिए, लिए निकाल रहे हैं ना, तो एक, तो यहाँ पे क्या डालना है, एक डाल दिए दर, दर मतलब अपना परसेंट होता है तो परसेंट है यहाँ पर डाल देना है और भाग करना है सौ से। आप किसी भी ब्याज को आप इजीली ऐसे निकाल सकते हैं। तो आशा करता हूँ आप लोग इस वीडियो में जरूर कुछ ना कुछ सीखे होंगे, अगर जरूर आपने कुछ ना कुछ सीखा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you watching my video.